कि नुश्कार स्वागत आप से लिगूंग का आज के इस वीडियो में जहां हम लोग बात करने वाले हैं एक महतोपूर्ट टॉपिक के जो करेंट अफ्यस में काफी महतोपूर्ट अपना इस्थान रखता है जैसे इंडेक्स के बारे में अगर हम पढ़ते हैं सुच्छान के बारे में तो टूइंघ पिजनिस इंडेक्स 2020 के लिए बात करेंगे इस वीडियो में DPI का खुल फॉम होता है गुट्छन के दूइनडेक्स तो सबसे पहले बात करते हैं कि यह जो लेपोर्ट है वो कौन जाली करता है सबसे पहला सवाल यह आता है ज़ल सबसे पहला सवान को गुरुप है जो इसी जो रिपोर्ट है वो जारी करता है ये जो रिपोर्ट है ये वेस्तों समू की लगब 17 नमबर की रिपोर्ट है रहनी की 17 रिपोर्ट है जो लिस्तिजरी किरी 2020 के लिए और आपको यह भी बदा होगा कि वर्ल्ड तहाँ पर अगा मैस्क हो ब्सक्राइब दो नहों कि यह बात करते हैंорот रिपोर्ट की ठीन क्या है तो जहां हम यह बात करते हैं कि इस लिपोर्ट की ठीन क्या है तो ठीन के समय के आता है इस तो लगबद दिजनिस और यह दो औरने इस विजनिस के इन दनों की बार एक ही है तो चाहे हैं नाइटी सकते हैं या या और फिम्हें चलाने के अर्च वब laten कर रहा हैं यह की तिन Secretary यह पुछा जाए कि यह जो रिपोर्ट जारी होती है कि तो आप बता सकते हैं कि 190 कंट्री के रिगार्ट यह रिपोर्ट बनाई जाती है कि रिपोर्ट परदेंट जारी है इनकी क्या है तो कंपेरिंग बिजनिस इन 190 अब हम बात करते हैं आगे आगे जब बात करते हैं तो आप देखा जाता है कि पहले नंबर पे कौन है यह सबसे दो सवाल यह भी आता है कि इस कूरी इंडेक्श में भारत के सिस्थान पर आता है यह सबसे जरूरी हो गठें कि सीस देश भटन पर कौन आता है आप बता सकते हैं कि पहले नम्मर पर आता है न्यूजीलेंड ठीक कि इस इंडेक्स पे सबसे अच्छा इस्थान रखा हुए न्यूजीलेंड है और न्यूजीलेंड के इसी के साथ जो स्कोर है वो 86.8 स्कोर है विजनेस कराने के माँदेर है जब की सबसे खराब स्थिति में यह 190 नम्मर पर जो और बात करी जाए भारत के लिए तो भारत में इस्तिती में थोड़ा सा सुधार हुआ है जब भारत की रिपोर्ट 2019 की आई की DBI की तो उसके रिगार्डिंग अगर हम 2020 की रिपोर्ट देखेंगे तो उसमें अच्छा आशा सुधार हुआ है 2019 की DBI रिपोर्ट में भारत का इस्तान था वो 77 नंबर का था जबकि 2020 के लिए यह स्थान जो हुआ है वो 63 नंबर का हुआ 2020 में भारत का यह ranking यह score है वो 71 जैसे NFT न्यूजिलेंड का score था 86.86 भारत का score है 71 और 2020 में इनके में थोड़ी व्रत्ति या सुधार हुआ है तो यह 77 नमबर से उठके 63 नमबर पर आगए आप हम लोग बात करें कि एक्च्वल जो रिपोर्ट यह रिपोर्ट जानी की राती है वह 190 देशों में क्या बताती है यह जो रिपोर्ट है वह 190 देशों में रहने वाले लोगों के लिए बिजनेस यानि की ब्यापार के लिए अनुकूलित परिस्थितियों को बदाती है कि ब्यापार करने के लिए वहां पे कितनी परिस्थितियां अनुकूल हैं यह यह रिपोर्ट आपको इन सब चीजों पे काम करके यह पूरी रिपोर्ट तयार की जाती है जबकि इसका मतलब अब यह हुआ कि सबसे अच्छी जो रेंक आई है वहां पे सबसे अच्छा महौल रहा होगा व्यापार करने के उद्देश से और जिनकी सबसे खराब रिपोर्ट आई है उनके यहां सबसे खराब महौल रहा होगा तो अगर कॉस्टन यह भुआ के पूछा जाए कि किस देश में व्यापार करने के लिए बिल्कुल प्रति कुलन से अनकूल होता है वैंशी प्रतिकूल इसके एपोसित है सबसे प्रतिकूल परिस्तिति हैं पूरे वेश्षी कहां पर है तो आप आप सुमालीया आप पहले इस्ठान के बाद अगर आप जानना चाहिए दूसरा तीसरा इस्थान आप देखेंगे कि Hong Kong आता है चाइना का इसके अलावा आप ये भी देख पाएंगे दौनों के स्कोर अगर हम बात करें तो आप देखेंगे कि 86.2 सिंगापॉर का है और Hong Kong का जो ब्रेट है वो 85.3 ये आपका तीनों के स्कोर कार्ड है तीनों के रैंकिंग है तो ये करेक्शन या कुछ ना समझ में आये तो भी आप कमेंट दौक्स में पूस्ट सकते हैं वीडियो अच्छा आगे तो लाइक और सियल का बटन दवा दीजिए और नाए हैं तो सब्सक्राइब दवा लिजिए तब तक कि लिए धन्दवार आपता दिन सोड़ो मत्किंग है तो मत्किंग है